हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi A3 phone में आप लोग screenshot kaise le सकते हो। अगर आपके पास एक Redmi A3 phone है और इस फ़ोन में जो है आपको स्क्रीनशॉट को लेना है तो स्क्रीनशॉट लेने के लिए बहुत सारे तरीके होते हैं गाइस, तो मैं सारे ही तरीके आपको इसी वीडियो में बताऊंगा, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए गाइस। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्क्रीनशॉट लेने के लिए आपको सबसे पहले थ्री फिंगर स्वाइप डाउन करना है। थ्री फिंगर अपने स्क्रीन में टच करना है, आप लोगों को टच करके स्वाइप डाउन कर देना है। ऐसा करते ही आपके फ़ोन में जो स्क्रीनशॉट आ जाएगा। उसके बाद आपको अपने पावर बटन और वॉल्यूम डाउन बटन को दोनों को एक साथ में एक बार प्रेस कर देना है। प्रेस करते ही आपके फ़ोन में स्क्रीनशॉट आ जाएगा, देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर से और एक तरीका है, ऊपर से स्क्रॉल डाउन करेंगे, उसके बाद यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तब भी आपके फ़ोन में स्क्रीनशॉट आ जाएगा। उसके बाद और एक तरीका बताऊंगा गाइस, उसके लिए आपको सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स का, तो इस एडिशनल सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन आएगा, तो इस एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी मेनू का एक ऑप्शन आएगा, तो इस मेनू के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही एक्सेसिबिलिटी मेनू शॉर्टकट का जो ऑप्शन है इसको ऑन कर देना है। देख सकते हैं मैंने पहले ही ऑन करके रखा है गाइस, तो आप भी इसको ऑन कर लीजिए। ऑन करते ही आपको यहाँ पर बैक बैक बटन के साइड में एक एक्स्ट्रा बटन देखने को मिलेगा, तो इस एक्स्ट्रा बटन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही स्क्रीनशॉट का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर से आप लोग इजीली स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और ये जो है जो एक्स्ट्रा बटन है सारे ही जो है एप्लीकेशन में काम करते हैं गाइस, आप लोग कहीं से भी अपने फ़ोन में स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Redmi A3 phone में स्क्रीनशॉट को ले सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।